नमस्कार, Jasbir Creations चैनल पे आप सब बहनों का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम जीरो से लेके सिक्स मंथ तक के बच्चे की कैप बनाने वाले हैं। कैप हम टू कलर में बनाएंगे, टू कलर में कैप बनाएंगे और इसको हम न दस नंबर पे बनाने जा रहे हैं। और ये जो कैप है ये हम एटी फंदों में बनाएंगे, एटी फंदे लेंगे इसके लिए, फिर हम इसको स्टार्ट करेंगे। हमने फंदे सिंपल डाले हैं जे वाले, जैसे दो पीस इधर लिए हैं, एक पीस इधर लिया है, तो हम जैसे ऐसे फंदे डालते हैं ना, वो वाले फंदे डाले हैं। तो हमने एटी फंदे डाले हैं। एटी फंदे डालकर हम दस नंबर से उल्टा उल्टा बनाना स्टार्ट करेंगे। तो हम दोनों तरफ से उल्टा उल्टा बनाएंगे और इसमें हम डिजाइन भी बनाएंगे, क्योंकि हमने एक सेट बनाना है बेबी का, तो उसके लिए हम ये बना रहे हैं रेड और वाइट कैप। तो ऐसे आपने सीधी तरफ से भी उल्टा बुनना है और उल्टी तरफ से भी उल्टा बुनना है। ऐसे ऐसे बनाइए, उल्टी तरफ से भी उल्टा बुनिए। और हमने ऐसा छह लाइनें डालनी है, एक दो तीन चार पाँच छह, छह लाइनें डालकर हम कैप बनाएंगे और ऊपर ये वाला डिजाइन बनाएंगे। ठीक है, ये सेट के साथ की हम कैप बना रहे हैं, बहुत सुंदर है। तो इतना हम बनाएंगे। पहले तो हम ये बनाएंगे और कैप का डिजाइन भी आपको बता देंगे। ठीक है, तो हम इसकी बारह सिलाइयां उल्टी उल्टी बनाकर फिर आपको दिखाएंगे। जी देखिए फ्रेंड, हमने बारह सिलाइयां बना ली है और दो चार छह लाइनें बन गई हैं। अब हमने इस कैप के ऊपर डिजाइन डालना है। डिजाइन डालने के लिए हम अब सीधी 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 और उल्टी छह सिलाइयां प्लेन बनाएंगे। एक सीधी बनाएंगे ऐसे और फिर प्लेन बनाएंगे, उल्टी प्लेन। तो ऐसे हम छह सिलाई बना के फिर उसके बाद हमने एक डिजाइन स्टार्ट करना है। तो पहले छह छह लाइनें सीधी और उल्टी बना लें। ये देखिए फ्रेंड, हमने चार सिलाई बनाई है। हमने छह बोला था, लेकिन BABY CAP है जीरो से सिक्स मंथ तक की, तो इसलिए हमने चार सिलाई ही बनाई है। और अगर आपने और बड़े बच्चे की बनानी है तो आप इसमें छह सिलाई रख सकते हैं। दो साल, ढाई साल, तीन साल, चार साल तक के बच्चे के लिए अगर बना रहे हैं तो। हमने छोटी है तो इसलिए इसमें चार सिलाई प्लेन बनाई है। अब हम डिजाइन डालेंगे तो हम क्या करेंगे, सेवन फंदे सिंपल इसी कलर के बुनेंगे। तीन चार पाँच छः सात, सात फंदे सिंपल बुनेंगे। एक फंदा हम रेड कलर लगाएंगे, तो उसका हम एक फंदा बुन लेंगे। जी देखिए, एक फंदा बुन लिया। आगे हम फिर सात फंदे बुनेंगे। एक, दो, तीन, लेकिन इसको बीच में अटैच कर लेंगे कि फंदा थ्रेड लॉन्ग ना आए। तीन, चार, पाँच, छ और सात। सात फंदे हमने प्लेन बुन लिए हैं, एक फंदा रेड बुनेंगे। तो फिर हम इस थ्रेड को आगे लाएँगे, क्योंकि हमने बीच में एक बार अटैच भी किया है, तो उसी हिसाब से ये थ्रेड लॉन्ग नहीं आएगा, खिंच भी नहीं पड़ेगी। फिर हम सात फंदे सिंपल बनाएँगे। तो तीन फंदे बनाने के बाद ही हम इस थ्रेड को आगे ले आएँगे ऐसे, और इसको इससे फिर बुनेंगे तो अटैच हो जाएगा। तो सात फंदे हम बुन लेंगे। जी देखिए, दो, चार, छः, सात, सात फंदे बुन लिए। इस थ्रेड को फिर आगे लाके ऐसे ऐसे अटैच हो जाता है, तो लॉन्ग पीस नहीं आता। लॉन्ग भी दिखा देते हैं कैसे होता है। जे सात फंदे के बाद एक रेड बुनना है। फिर आपने एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, तो सात बुनने के बाद अगर आप थ्रेड को आगे लाते हैं इसको, तो इतना लंबा थ्रेड आता है ना, ये देखिए, जो कि ठीक नहीं लगता। तो इसलिए हम पहले तीन फंदे बुन लेते हैं या चार फंदे बुन लेते हैं, तो फिर आगे लाते हैं। जैसे चार बुन लिए तो आगे ले आए, या तीन बुन लिए तो आगे ले आए, तो ऐसे हमने बुनना है। ये देखिए, दो, चार, छः, सात, इसके बाद फिर एक फंदा बुनेंगे। तो हम ऐसे पूरी सिलाई बनाएँगे। ये देखिए फ्रेंड, लास्ट में हमने सात फंदे बुने हैं, दो फंदे बचे हैं एटी में से। इसमें हम एक फंदा ये कलर का डालेंगे और एक फंदा हम सिंपल बुनेंगे। ठीक है, तो ऐसे हमने डिजाइन को एडजस्ट कर लिया है। आप अपने फंदों को इसी हिसाब से एडजस्ट कीजिए। और ये देखिए फ्रेंड, अब हमारी सेकंड सिलाई है। सेकंड सिलाई में हमने क्या करना है, हमने अब एक फंदा रेड बुना था तो उल्टी सिलाई में हमने तीन फंदे उल्टे करने हैं, रेड करने हैं उल्टी साइड में, तीन फंदे उल्टे बुने। अब बीच में हमारे दो, चार, पांच फंदे उल्टे वाइट रह जाएँगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, ठीक है। अब आगे हमारे एक रेड है, ये एक इधर का एक इधर का, तीन रेड हो जाएँगे, एक, दो, तीन। फिर बीच में हमारे पांच वाइट आएंगे, तीन, चार, पांच, तो हमारे पांच वाइट आ गए। ऐसे बनेगा, तीन रेड पांच वाइट, तीन रेड पांच वाइट, मतलब एक पे हमारा तीन फंदे बन जाएंगे। तो ऐसे हमने जो हम आगे थ्रेड को लेके जाते हैं उसको टाइट नहीं लेके जाना, सिंपल लेके जाइए थोड़ा सा, है ना। ऐसे फंदे बिखेर कर फिर लेके जाइए, इससे डिजाइन टाइट नहीं होता। बड़े आराम से बुनिए। जैसे हमने ये पांच फंदे बुनने हैं, दो चार पांच, है ना। उसके बाद आपने जहां तीन रेड बुनने हैं तो थ्रेड को ना ऐसे फंदे बिखेर कर फिर ऐसे लेके जाइए, तो इससे डिजाइन टाइट नहीं होगा, ऐसे इकट्ठा नहीं होगा, बड़े आराम से सुंदर सा बनेगा। तो ऐसे आपने बनाना है। ये देखिए लास्ट में हमारे तीन और पांच ये फंदे आए हैं ना वाइट, तो जहां हम एक रेड थ्रेड रेड बनाएंगे लास्ट में, क्योंकि बीच के वाइट हमने इक्वल करने हैं, तो हमारी सेकंड सिलाई कंप्लीट हो गई है। अब आते हैं थर्ड सिलाई में डिजाइन की। तो एक फंदा जो हमने रेड बुना है उसके साथ ही हमने दूसरा फंदा भी रेड बुनना है और बीच में हमारे तीन फंदे वाइट रह जाएंगे और पांच फंदे रेड हो जाएंगे और तीन वाइट। तो जहां पे हमने तीन फंदे वाइट बुनने हैं, दो तीन, ठीक है, और पांच फंदे हमने रेड बुनने हैं, एक, क्योंकि एक फंदा इधर बढ़ेगा एक इधर, दो तीन चार पांच, ऐसे। फिर आगे हमारे फंदे बढ़ेंगे, एक दो तीन, और फिर ये पांच फंदे हो जाएंगे, एक दो तीन चार पाँच। ये थर्ड सिलाई है, थर्ड सिलाई में हमने ऐसे बनाना है, ठीक है। ये देखिए थर्ड सिलाई के लास्ट में हमारे चार फंदे रेड हो जाएंगे, एक दो तीन चार, ठीक है।
अब हम आते हैं इसकी रॉन्ग साइड में। रॉन्ग साइड में हमारे ए रेड पाँच हो जाएँगे, एक वाइट, तो फिर सात हमारे रेड हो जाएँगे। ऐसे एक, दो, तीन, चार, पाँच, ठीक है। एक हमारा रेड आएगा, वाइट आएगा, फिर हमारे सात फंदे उल्टे में, एक उल्टा, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, सात उल्टे रेड, फिर एक वाइट। अब देखिए, अब इसमें हम थ्रेड इतना लॉन्ग लेके जाएँगे, है ना, थोड़ा लॉन्ग लगता है, इसको हम दबाएँगे कैसे, जैसे हमने फर्स्ट सिलाई में किया था। एक, दो, तीन, तीन फंदे बुने, इसको हमने ऐसे करके दबा दिया, इसको हमने पकड़ लिया, फिर थ्रेड रेड को, क्योंकि इससे बुन रहे हैं, इससे बाकी के फंदे बुन दिए, एक फंदा बढ़ा भी दिया। तो हमारे दो, चार, छः, सात फंदे आएँगे और एक फंदा आएगा, सात फंदे आएँगे, एक फंदा वाइट आएगा, ऐसे। जी देखिए फ्रेंड, डिजाइन हमारा बन गया है। अब हमने दो सिलाई रेड बनानी है, थोड़ा सा ऊपर रेड बनाएँगे, उसके बाद फिर नेक्स्ट देखते हैं क्या करना है, ठीक है। ऐसे पूरी सिलाई वाइट, तो चार सिलाई रेड की हम बनाएँगे, एक सीधी, फिर उल्टी, फिर सीधी, फिर उल्टी। तो ऐसे ये डिजाइन बन गया, क्योंकि इसमें भी हमने चार सिलाई बनाई थी, फिर इस डिजाइन को बनाया। अब आगे भी हम चार सिलाई रेड की बना देंगे तो बराबर डिजाइन आ जाएगा। जी देखिए फ्रेंड, इतना डिजाइन डालने के बाद हमने चार सिलाई ऊपर बनाई है रेड कलर की। अब इसके बाद हम वाइट वाइट डॉट डालेंगे। डॉट कैसे डालने हैं वो देखिए। हम क्या करेंगे, सिक्स फंदे पहले, एटी फंदे हैं तो सिक्स फंदे बुनेंगे, दो, तीन, चार, पाँच, छः, क्योंकि इधर हमने सिलाई भी करनी है। छह फंदे डालने के बाद हम वाइट कलर लगाएँगे, ठीक है। वाइट कलर का एक ही फंदा बुनेंगे। अब हम पाँच फंदे बुनेंगे, पाँच पाँच, एक, दो, तीन, चार और पाँच, पाँच फंदे बुने। फिर हमने एक फंदा बुनना है ऐसे। फिर हमने पाँच फंदे बुनने हैं, तीन, चार, पाँच, पाँच फंदे बुने। अब हम फिर वाइट का एक फंदा बुनेंगे ऐसे। तो ऐसे हमने पूरी सिलाई बनानी है, एक एक वाइट का डॉट बनाना है। तो हम पूरी सिलाई बनाकर आपको दिखाते हैं। दो, तीन, चार, पाँच और फिर वाइट। थोड़ा ऐसे बिखेर कर फंदे, फिर इस थ्रेड को आगे लगाएँगे ना तो टाइट नहीं होगा हमारा डिजाइन। ऐसे ये देखिए फ्रेंड, दो चार पाँच, पाँच फंदे हमने से रेड बुने हैं। अब एक फंदा हम सिंपल बुनेंगे, है ना। तो एक लास्ट में हम रेड बुनेंगे। ये एक रेड हमारा इधर आ जाएगा, है ना। तो हमारे बराबर आएँगे क्योंकि एक फंदे की सिलाई होगी और एक फंदे की सिलाई होगी, तो उस हिसाब से ये फंदे बिल्कुल राइट आ रहे हैं एटी फंदों में। अब आते हैं इसकी रॉन्ग साइड पे। रॉन्ग साइड हमने पूरी रेड की ही बनानी है उल्टी। इस थ्रेड को हम रॉन्ग साइड में छोड़ रहे हैं वाइट को, तो हमारे डॉट जो बन रहे हैं बीच में एक एक फंदे के, वो हम आपको उल्टी सिलाई बनाकर फिर दिखाते हैं। ये देखिए फ्रेंड, ये डॉट हम बात कर रहे थे, एक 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 एक, है ना। अब हमने प्लेन सिलाई ये चार बनानी है, एक हमने बना ली है, तीन और बनाएँगे और रॉन्ग साइड से डॉट स्टार्ट करेंगे क्योंकि हमारा थ्रेड उधर है रॉन्ग साइड में, तो हम थ्रेड को काटेंगे नहीं, उधर से ही बनाना स्टार्ट करेंगे। ये देखिए, एक सिलाई बनी, दो, फिर तीन, चार, तो पांच, पांच सिलाइयां बीच में आएंगी और फिर हम रॉन्ग साइड से डॉट को स्टार्ट करेंगे। जहां जहां थ्रेड है ना, जहीं से स्टार्ट करेंगे। तो हम बीच की सिलाइयां बनाकर आपको दिखाते हैं, ठीक है। ये देखिए, चार सिलाई हमने बना ली है, उल्टी सीधी दो, उल्टी तीन और सीधी चार। अब हमारा ये रॉन्ग साइड पे थ्रेड है, है ना, वाइट, तो हम जहीं से स्टार्ट करेंगे। तो हम क्या करेंगे, जो हमारे ये पांच फंदे थे ना बीच में, जी बीच में पांच हैं, जहां पे डाला हमने वाइट फंदा, तो दो चार पांच, तो हम इसके बीच में थ्रेड को डालेंगे वाइट को। ये देखिए, एक तो जे है तो इसका एक फंदा जे है, वाइट का जे है, बीच में कितने हैं, पांच, तो हमने दो और दो चार, और जहां पे वाइट डालना है, जहां पे जहां वाइट डालना है और इसके बीच में जहां वाइट डालना है, तो हमारे उल्टे फंदे में रेड आएँगे दो, तीन, चार, जहाँ से आपने देखना है, जहाँ वाइट फंदा, ये वाइट फंदा है, इसके साथ दो फंदे छोड़ के इसको हम वाइट गिनेंगे। तो हमने चार फंदे उल्टे बुने, एक फंदा हमने वाइट बनाया, फिर हमने पाँच फंदे अब बुनने हैं, दो, तीन, चार, पाँच, और जहाँ पे हम छेवां फंदा वाइट बनाएँगे। फिर हम एक, दो, तीन, चार, पाँच और छेवां फंदा हम वाइट बनाएँगे। तो ऐसे हम बनाएँगे। देखिए ये थोड़े लॉन्ग लॉन्ग आ रहे हैं, तो आप इसको बनाते वक्त दो फंदे पिंक रेड बुन के जहाँ पे आप टच बाइंड कर सकते हैं फंदे को, है ना, अटैच कर सकते हैं। ये देखिए पहले हमने एक एक वाइट का जहाँ पे डॉट दिया, अब जहाँ पे बीच में, तो ऐसे अब हमने हर बार बनाना है। फिर हम चार सिलाई बनाएँगे और फिर हम डॉट बनाएँगे। जैसे ये डॉट बन गए हैं, इसके बीच बीच में डॉट आने हैं, है ना। और हमने फिर इतना जितनी हमें लंबाई चाहिए उतनी बुननी है, लेकिन हर चार सिलाई के बाद अब हम इधर आएँगे तो हम सीधी सिलाई पे जहाँ पे हमारा वाइट थ्रेड छूट जाएगा, फिर हम राइट साइड से बनाएँगे, है ना। तो ऐसे हम ये बनाते हुए जाएँगे और वहाँ जाकर एंड में वाइट थ्रेड छोड़ देंगे ऐसे। तो हम एक बार थोड़ा सा बना के आपको दिखाते हैं। अगर आप इसको थोड़ा सा बाइंड करना चाहते हैं, जैसे तीन फंदे बुने हैं, इसमें इसको अटैच कर लीजिए ऐसे, फिर इस थ्रेड से बुनिए दो और फिर वाइट बुनिए। इसी ये जो हम जहां ले आए हैं इसी को ऐसे बुन दीजिए, तो थोड़ा सा बीच बीच में बाइंड होता जाएगा, तो थोड़े लॉन्ग थ्रेड छूटेंगे नहीं अगर आप चाहें तो। ये देखिए फ्रेंड, लास्ट में हमारा एक उल्टा वाइट आया है, है ना। आ हमने बाइंड किए हैं बीच बीच में लॉन्ग वाले थ्रेड, जहां हमने नहीं किए थे वो हमने आपको दिखा दिया था, जहां हमने किए हैं तो ऐसे आएगा, ठीक है। ये भी हमने लॉन्ग रखा आपको दिखाने के लिए, तो जैसा आप चाहें वैसा कर सकते हैं। और नेक्स्ट देखिए दो डॉट बन चुके हैं चार सिलाई के बाद, एक चार सिलाई प्लेन बनी और फिर एक एक। अब इनको फिर हमने चार सिलाई बनानी है इसके ऊपर जे ऐसी, और नेक्स्ट जो डॉट बनेगा चार सिलाई के बाद वो जे वाला जहां पे के निशान पे बनेगा। तो बस ऐसे आपने बनाते जाना है और जितनी हमें लंबाई चाहिए बच्चे के सिर की, हेड की, उतनी हम बनाकर फिर उसको हम आ, कैसे आगे बनाएंगे वो।
जी देखिए फ्रेंड, हमने इतना पीस बना लिया है। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। कटिंग ये बता देते हैं, हमने पाँच इंच रखा है। हेड जो हमारा आएगा पूरा फोल्ड होके, और पाँच इंच बुनने के बाद हम कटिंग करेंगे, गटाई डालेंगे कैसे। तो हमने ये चार सिलाई बनाई थी, फिर डिज़ाइन स्टार्ट किया था, उसके बाद हमने चार सिलाई बनाई, फिर डिज़ाइन डाला, चार सिलाई डिज़ाइन, ऐसे हमने करके ऐसे डिज़ाइन बना लिया है। डॉट डॉट बन चुके हैं। अब हम कटिंग करेंगे। तो हमारे एटी फंदे हैं, हम पहले फोर फंदे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार। ये देखिए चार फंदे हमने बुन लिए हैं। अब हम दो का एक करेंगे, जो कि सिंपल इसी साइड को एक साइड ही हम कटिंग कर रहे हैं, गटाई डाल रहे हैं, तो हम दो का एक करेंगे ऐसे। उसके बाद हम अब पांच फंदे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। ठीक है, हर बार हमने पांच फंदे बुनने हैं। जे हमने इसलिए चार रखे हैं क्योंकि लास्ट में भी हमने वैसे ही बनाना है। तो हमने पांच फंदे बुने, हर छेवां फंदा हम दो का एक करेंगे। फिर पांच फंदे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। सिक्स फंदे को दो का एक कर देंगे। फिर पांच फंदे बुनेंगे, तीन, चार, पाँच, और जहां दो का एक, छेवां फंदे। ऐसे हमने पूरी सिलाई बनानी है। ये देखिए लास्ट में पांच फंदे बुने हैं, छेवें पे हम दो का एक करेंगे, बीच के चार फंदे हम सिंपल बुन लेंगे। तो ऐसे हमने कटिंग करनी है। जब जहां चार फंदे आएंगे तब हम जहां कटिंग करेंगे। तो अब हम रॉन्ग साइड जो है पूरी उल्टी ही बुननी है, इसमें कोई सीधा जहां कोई फंदा कम नहीं करना है। तो पूरी सिलाई हम उल्टी बुनेंगे। ये देखिए हम राइट साइड में आ गए हैं। तो हमने चार फंदे बुनकर दो का एक किया था। अब हम तीन फंदे बुनेंगे, एक, दो, तीन। तीन फंदे बुने हैं जहां पे हमने दो का एक किया था। अब इससे पहले वाला फंदा और वो वाली वाला फंदा दो का एक करेंगे। ठीक है, कर दिया। आगे हम एक, दो, तीन, चार, चार फंदे बुनेंगे और दो का एक करेंगे। पहले हमने पांच बुने थे तो छेवें फंदे पे दो का एक किया था। अब हम चार बुनेंगे, पांचवें फंदे पे दो का एक करेंगे। एक, दो, तीन, चार, चार फंदे बुने। जहां हमने पहले किया था वही वो वाला फंदा लेंगे और उससे पहले वाला फंदा, तो दो का एक करेंगे ऐसे, वो लाइन सी दिखेगी हमें एक। तो ऐसे करना है आपने पूरी सिलाई। ये देखिए हमने पांचवें फंदे पे दो का एक किया, लास्ट में हमने अभी चार फंदे बुनने हैं। जहां हमने तीन बुन के किया था, जहां हम अभी चार के चार फंदे ही बुनेंगे। जहां पे गटाई शुरू है, जहां इतने हैं। अब जब सीधी सिलाई आएंगे तब जहां कम करेंगे लास्ट में। तो अभी हम इसको ऐसे ही फिर उल्टी सिलाई पूरी बनाएंगे। ये देखिए फ्रेंड, गटाई शुरू हो गई है, फंदे कम हो गए हैं और ये आपको नजर आ रहा होगा। अब हम क्या करेंगे, एक फंदा उतारा, एक बुना, दो, दो के बाद हर तीसरे फंदे पे, मतलब तीसरा और एक चेन वाला, इसको दो का एक करेंगे। तो तीसरे फंदे पे किया, एक, दो, तीन, अब चार पे करेंगे ऐसे, हर बार चार पे करेंगे। वो फर्स्ट वाला था, एक, दो, तीन, और जहां पे हम दो का एक करेंगे हर चौथे फंदे पे। तीन तो सिंपल बुनेंगे और चौथे फंदे पे दो का एक करेंगे, ऐसे पूरी सिलाई बनाएंगे। ये देखिए चौथे पे किया है, अब चार फंदे सिंपल अभी बुनेंगे। इधर भी हमने दो फंदे सिंपल हो गए, इधर चार हो गए। अब हम रॉन्ग साइड पूरी उल्टी बनाएंगे। ये देखिए फंदे कम हो रहे हैं और जहां हमारे दो फंदे हैं और जहां कटिंग है, फिर लास्ट में हमारे बीच में चार फंदे हैं, एक, दो, तीन, और जहां कटिंग है। अब हम लास्ट में करेंगे, लेकिन हम जहां पे अब क्या करेंगे, एक फंदा सिंपल उतारेंगे और दो का एक करेंगे, ठीक है। आगे हम एक, दो, हर तीसरे फंदे पे कटिंग करेंगे ऐसे, फिर एक, दो, तीसरे फंदे पे, ठीक है, ऐसे।
जी देखिए फ्रेंड, हमने जहां कटिंग की है ना, अब हम दो फंदे बुने हैं, बीच में कटिंग की है, दो फंदे बुने हैं, कटिंग की है। अब हमने फिर दो फंदे बुनने हैं और लास्ट वाले से कटिंग करनी है। दो का लास्ट में एक करना है ऐसे। अब पहले जहां से शुरू थी, अब जहां से बराबर बराबर कटिंग आएगी। रॉन्ग साइड पूरी रॉन्ग बुननी है। ये देखिए फ्रेंड कटिंग। अब हमने क्या करना है, दो का सीधा ही एक कर देना है, क्योंकि फंदे बहुत कम हो गए हैं और कटिंग यहीं पर है। दो का एक, एक फंदा बुना, दो का एक, एक फंदा बुना, दो का एक। पूरी सिलाई ऐसे बनानी है। अब ये देखिए फ्रेंड, कितनी अच्छी कटिंग आई है ना। तो अब जहां पे अब इतने फंदे हैं तो हम क्या करेंगे, एक फंदा भी नहीं, हाँ एक उतारा, दो का एक, फिर दो का एक, हर बार दो का एक। हमारी ये जो चेन आती है सीधी सीधी, ये टूटनी नहीं चाहिए, तभी इसकी गुलाई अच्छे से आ पाएगी। जी देखिए लास्ट में भी दो का एक, दो का एक, दो का एक करना है और बराबर आएगा। अब हमने इसकी ये देखिए रॉन्ग साइड उल्टी बुननी है, फिर आप हमने फंदों को एक साथ रखना है। तो हम पूरी सिलाई उल्टी बना लेंगे जितने भी फंदे हैं। ये देखिए बना लिए हमने। तो इतने फंदे बचे हैं, दो चार छः आठ दस बारह, बारह फंदों को भी हमने कम करना है। तो हम फिर दो का एक, दो का एक, दो का एक, दो का एक, दो का एक और दो का एक। तो हमारे ओनली सिक्स फंदे बचे हैं। देखिए हमने पहले वन ईयर बेबी की कैप बनाई थी, वो भी हमने देखिए कितनी सुंदर गुलाई दी है, है ना। तो ऐसी ही गुलाई, गुलाई इसमें आएगी, जो शेप कटिंग की बहुत सुंदर लगती है। ये हमने वन ईयर बेबी की बनाई है, ये भी बहुत सुंदर है कैप, और इस सेट के साथ है, सेट हमने अपलोड की हुई है जी, हमारे चैनल पे आप देख सकते हैं इसको भी। ये इससे बड़ी है क्योंकि ये न्यू बॉर्न बेबी की है, ये वन ईयर की है। अब हमारे जो सिक्स फंदे बने हैं बचे हैं, इसको हम स-, सुई में डालेंगे नीडल में और इसको बाइंड करेंगे। ये देखिए फ्रेंड, हमने इसको सुई में डाल लिया है और रॉन्ग साइड से हम इनको ऐसे सुई में डाल लेंगे। सारे फंदे, सिक्स फंदे हैं ओनली। अगर बड़े साइज की होती है एक साल के बच्चे की तो हम ट्वेल्व फंदों को ले लेते, लेकिन हमने ये फंदे कम कर दिए। ये देखिए इसमें ले लिए हमने। इसको एक बार दोबारा से फिर लेंगे इन्हीं में से। ऐसे, ठीक है। अब हमने क्या करना है, अब हमने इसको ऐसे पकड़ के आपस में इसकी सिलाई करनी है। जहां तक तो हम रेड थ्रेड से करेंगे, जहां हम वाइट से करेंगे। जो हमारा ये पीस बचा हुआ है ना, इससे खोल के हम इसी से इसकी सिलाई कर देंगे और जहां पे इससे सिलाई करेंगे। ये देखिए इसको आपस में मिला के सिलाई करेंगे। ये जो हमारी चेन बनती है ना, उसी को ले लेंगे हम जे पीस ऐसे। फिर दूसरी तरफ से जो जे पीस होता है ना हमारा, उसको ले लेंगे जी। बस ऐसे हमने आपस में इसकी सिलाई कर देनी। ये देखिए फ्रेंड, ऐसे आपने सिलाई करनी है जी, और जहीं तक करनी है जहां से आप वापस आ जाइए। आगे हमने वाइट कलर से करनी है। तो अगर आप फिनिशिंग से इसकी सिलाई करेंगे तो ये बहुत सुंदर लगेगी। बस इसको जहां से काट दीजिए। अब जैसे जे हमने थ्रेड लगाया था ना, तो इसको आपने कैसे सिलाई करनी है, इसको थोड़ा सा ये ज्यादा पीस काटिए और इसको आपस में बाइंड कर दीजिए ऐसे, और इस थ्रेड से आपने सिलाई करनी है। इस थ्रेड को काटना नहीं है, इसी से सिलाई करेंगे। इसको बीच में दे देंगे। ये देखिए इस थ्रेड को हम नीचे ले आएंगे और ऊपर से सिलाई करेंगे। ये जो है उल्टा पीस, ये भी उल्टा है, फर्स्ट वाला इसको सिलेंगे। फिर हम सेकंड वाला लेंगे पीस, जे उल्टा और इधर वाला उल्टा, इसको आपस में ऐसे सिलेंगे। जब हम जहां तक सिल के फिर इसको अंदर बाइंड कर देंगे। तो जो उल्टी उल्टी सिलाई दिखती है हमें, उसको लीजिए और ऐसे सिलाई कीजिए, ठीक है।
ये देखिए, जहाँ तक हमने सिलनी थी वहाँ से आप वापस आ जाइए और ये जो पीस है इसको बीच में ऐसे अटैच करके इसके ऊपर से थ्रेड घुमाइए, ऐसे। ये बीच में पीस आ जाएगा, बाहर नहीं आएगा, ऐसे थोड़ा फिनिशिंग से। जब इसको हम फिनिश करते हैं तो ये जो हमारे पीस होते हैं उनमें हम ले जाते हैं कि बाहर पीस दिखे ही नहीं वूल का, ऐसे ऐसे करके फिर इसको काटिए, इसको भी फिनिशिंग से काट दीजिए, है ना। अब देखिए, और जो हमारा ये पीस है इसको भी काट के इसी के अंदर कर दीजिए। ये देखिए, जो हमारा पीस है वूल का छूटा था इसको इसके साथ ही अटैच कर दीजिए, ऐसे। ऐसे। और इसको काट दीजिए। अब देखना कितनी सुंदर बन के आई है कैप। और ऊपर देखिए इसका जो ऊपर का बैलेंस है पूरे राउंड में आ रहा है कटिंग। तो ऐसे आप बनाकर अपने बच्चे को पहना सकते हैं। वन ईयर बेबी का तक भी आ सकती है, वैसे न्यू बॉर्न बेबी की है। जे हमने एक साल के बच्चे की बनाई थी ना, तो जे बड़ी है, जे उससे छोटी है। तो ऐसे आप अपने बच्चे न्यू बॉर्न बेबी के लिए बनाए, सिक्स मंथ तक, एट मंथ तक आराम से आएगी। अगर बच्चे को थोड़ी बड़ी लग रही है तो आप इसको ऐसे फोल्ड भी करके पहना सकते हैं, तब भी सुंदर लगती है। बहुत मतलब बच्चा बहुत क्यूट लगता है। अगर आपकी, आपने अपने बेबी गर्ल के लिए बनानी है, जैसे हमने बनाई है ना, तो आप जहाँ पे फ्लावर लगाइए, जहाँ पे, जहाँ जहाँ पे लगाइए कोई फ्लावर बना के। इसमें तो हम पॉम पॉम लगाएँगे वाइट कलर का। पॉम पॉम मैंने अपने चैनल पे बता दिया है कैसे बनाना है, छोटा बड़ा जैसे भी बनाना चाहते हैं उसी हिसाब से आप गत्ते का पीस लीजिए।
थ्रेड फोल्ड कीजिए, फिर उसको बाँध दीजिए और पॉम पॉम बना के आप जहाँ पे लगा सकते हैं। तो मेरे फ्रेंड्स, मेरे राजे, सब मेरी बच्चियाँ, मेरी बहनें, मेरी माता, जो भी बहनें हैं, बड़े लोग, छोटे लोग, उससे छोटे लोग, तो राजे आपने ऐसे बनाना है। अगर आपको अच्छा लगा हो हमें लाइक करें, सब्सक्राइब करें, है ना, सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट्स करें हमें कि आपको ये कैप कैसी लगी। Thank you.